hello dosto, आज मैं आप लोगों को अमेजिंग फैक्ट के बारे में बात बताने जा रहा हूँ। मानव शरीर के haddi ke bare mein तेईस रोचक तत्व बताने जा रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए नंबर वन, नंबर एक, जन्म के समय मनुष्य के body में 306 हड्डियाँ होती है, लेकिन जवानी तक ये सिर्फ 206 रह जाती है क्योंकि कुछ हड्डियाँ आपस में जुड़ सक जुड़ जाती है। नंबर टू, जन्म के समय सिर्फ हमारे कान की haddi की पूरी बढ़ी हुई होती है। नंबर तीन, शरीर के आधे से ज़्यादा हड्डियाँ हाथ और पैर में होते हैं। नंबर चार, हमारे शरीर का चौदह परसेंट बेड हड्डियों का होता है। नंबर पाँच, इंसान और जिराफ दोनों के गले में बराबर हड्डियाँ होते हैं। नंबर सिक्स, पूरे शरीर में केवल एक गले की haddi बिना जोड़ की होती है। नंबर सेवन, जब हम तीस साल से ऊपर हो जाते हैं तो हमारी हड्डियाँ अपना घनत्व यानी ताकत खोने लगती है। नंबर आठ, मानव शरीर मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डियाँ कान की है, जीरो पॉइंट इलेवन इंच, और मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डियाँ जांघ की होती है। नंबर नाइन, हमारे हाथ, कलाई और उंगलियां में चौवन हड्डियाँ होती है जो लिखने, मोबाइल चलाने और पियानो बजाने में मदद करती है। नंबर दस, हर साल सात सात बार हमारी पुरानी haddi की जगह नई haddi आ जाती है। नंबर ग्यारह, बोन मैरो हमारे शरीर के कुछ वजन का चार प्रतिशत हिस्सा होता है। यह रेड ब्लड सेल लाल रक्त कोशिकाओं को, को बनाता है जो हमारे पूरे शरीर में ऑक्सीजन ले जाने का काम करता है। नंबर बारह, हमारी कोहनी से कुछ टकराने पर जो हमें करंट सा लगता है वह अक्सर haddi की वजह से नहीं बल्कि नस की वजह से होता है। नंबर तेरह, मानव मानव शरीर की सबसे मजबूत जांघ की haddi और सबसे कमज़ोर नाक और रीढ़ की haddi होती है। नंबर चौदह, हमारी जांघ की हड्डियाँ इतनी शक्तिशाली होती है कि क्विंटल इंच पर अठहत्तर अठहत्तर सौ किलो वज़न झेल सकता है, मतलब छः कारों के बराबर का वज़न। <clears throat> नंबर पंद्रह, सबसे ज़्यादा टूटने वाली हाथ की हड्डियाँ होती है। नंबर सोलह, हमारे शरीर में पांच तरह की हड्डियाँ होती है, लंबी, छोटी, सपाट, अनियमित और तिल के आकार के जैसा। नंबर अठारह, हमारा मुंह चौदह हड्डियों से बना होता है। नंबर अठारह, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में लगभग बारह हफ्ता का समय लगता है। नंबर उन्नीस, body में पाए जाने वाले कुल कैल्शियम का निन्यानवे परसेंट हमारी हड्डियों और दांतों में पाया जाता है। नंबर बीस, हमारे दांत कंकाल का हिस्सा तो होते हैं लेकिन ये हड्डियाँ में नहीं गिने जाते हैं। नंबर इक्कीस, बच्चा पैदा करते समय महिलाओं को होने वाला दर्द एक साथ बीस हड्डियों टूटने के बराबर होता है। नंबर बाईस, हड्डियाँ टूटने पर सुअर की घी की मालिश करने से बहुत जल्द ठीक हो जाते हैं। नंबर तेईस, अगर स्टील और haddi दोनों समान वजन के के हैं तो हड्डियाँ स्टील के पाँच गुना मजबूत होते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को ये ये फैक्ट कैसा लगा दोस्तों? अगर अच्छा लगा तो आप लोग हमारा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट करना नहीं भूलिएगा दोस्तों, और हमें सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। हम आप लोगों के लिए इसी तरीका का fact video लाता रहूँगा दोस्तों।